क्या खेसारी लाल यादव की फिल्म दबंग सरकार को मात देगी पवन सिंह की फिल्म शेर सिंह? पहले तो आप शेर सिंह का पोस्टर देखिए, उसके बाद आप खुद ब खुद समझ जाएंगे कि इतना धांसू और इतना दमदार पोस्टर भोजपुरी सिनेमा में लाकर पवन सिंह कहना क्या चाहते हैं। फिल्म के प्रोड्यूसर एंड डायरेक्टर ने लगता है मन बना लिया है कि वो इस साल की भोजपुरी की सबसे यूनिक, सबसे हटके और सबसे जबरदस्त फिल्म देने वाले हैं। तभी तो वो फिल्म पर पानी की तरह पैसा बहा रहे हैं और फिल्म को उन उन लोकेशन पर शूट कर रहे हैं जहां से फिल्म पूरी तरह से रियल नजर आए। फिल्म में पहला ही एक्सपेरिमेंट फिल्म के प्रोड्यूसर डायरेक्टर शशांक राय ने यही किया है कि उन्होंने पवन सिंह और आम्रपाली की जोड़ी दर्शकों के सामने ला रखी है। इन दोनों की जोड़ी एक साथ देखने के लिए दर्शक न जाने कितने दिनों से बेकरार थे और ये दोनों स्टार्स भी किसी अच्छी स्क्रिप्ट का इंतजार कर रहे थे कि उनको एक अच्छी स्क्रिप्ट साथ में मिले और वो साथ में काम करें। शेर सिंह नाम से ही जाहिर है कि फिल्म मारधाड़ यानी एक्शन से भरपूर होगी और पवन सिंह का एक्शन अवतार भोजपुरिया दर्शक कितना पसंद करते हैं ये तो आप सभी को पता है। यहाँ आपको हम बता दें, खेसारी की फिल्म दबंग सरकार ने भी भोजपुरी इंडस्ट्री में और भोजपुरी फैंस के बीच अच्छी खासी तहलका मचाई हुई है। फिल्म के ट्रेलर ने महज पंद्रह घंटे में एक मिलियन व्यू क्रॉस कर लिया है, यानी कि पंद्रह घंटे में इस फिल्म के ट्रेलर को दस लाख लोगों ने देख लिया है, जिससे ये साफ पता चलता है कि दर्शकों को खेसारी की ये फिल्म का ट्रेलर कितना पसंद आ रहा है। अगर ये फिल्म आती है और बॉक्स ऑफिस पर छा जाती है तो फिल्म शेर सिंह के लिए ये एक इम्तिहान का वक्त होगा जब उन्हें खेसारी की फिल्म दबंग सरकार से अच्छा बिजनेस करना होगा। खैर तब की तब देखेंगे, लेकिन पवन सिंह के फिल्म के इस पोस्टर ने तहलका तो मचा ही दिया है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।